आर्यन खान को जो बेल नहीं मिली है तो वो उन्होंने कुछ गलत करा है ना। मुझे नहीं लगता कि वो अभी बेल के हकदार भी हैं। जब एक आम आदमी ड्रग्स का सेवन करता है और उसे बेल नहीं मिल रही तो आपको क्यों मिल जाएगी? अगर जज ने एक तेईस साल के लड़के को आज भी बेल नहीं दी तो कहीं ना कहीं मुझे ये लगता है कि कुछ कड़ियां शायद उसमें ऐसी हैं जो अब तक मीडिया के पास नहीं आई हैं। आर्यन खान मुझे लगता है अपने परिवार में ये सब चीज़ें देखता होगा और यही वजह रही कि उनको ये चीज़ें बड़ी नॉर्मल लगी। और आज वही लोग जिनको लगता है कि ये नॉर्मल चीज़ है, इस बात पर सवाल उठा रहे हैं कि आर्यन खान को बेल नहीं मिली। आप ये बात कह रहे हैं कि आर्यन खान को बेल नहीं मिली, अरे वो उसने ड्रग्स का सेवन करा था। वहां तो आपके आपके राज्य में तो अगर कोई व्यक्ति आपका भांडा फोड़ देता है तो आप सुबह छह बजे एक पत्रकार को उठा लेते हैं और जेल में डाल देते हैं। आप तो उस पार्टी और उस सरकार से आते तो आपको इस प्रकार के सवाल शोभा नहीं देते। आर्यन खान ने गलत करा, कोई और व्यक्ति भी, बच्चा भी गलत करेगा और अगर ड्रग्स का सेवन करेगा तो वो सलाखों के पीछे होगा, चाहे वो शाहरुख खान का बेटा हो, चाहे वो किसी राहगीर के चलते का बेटा हो। लोकतंत्र तो आपका उसी दिन खत्म हो गया था उद्धव साहब, जिस दिन आपने जनता के मतदान को ठुकराया था, पैरों तले रौंद दिया था। यहां पर सिर्फ क्लियर फंडा है कि आपने पेमेंट दी, बक्सों में भरकर पैसा आया, गद्दों में वो पैसे बिछाए गए, छुपाए गए, इस्तेमाल सरकार को चलाने के लिए करे गए और जिन्होंने बेचा है उनके तलवे चाटे गए। अब आर्यन खान का केस कहीं ना कहीं न्यायपालिका के लिए भी और जितने भी युवा लोग हैं उनके लिए भी एक एग्जाम्पल की तरह पेश आएगा। आज बहुत ज़रूरी है कि आर्यन खान को बेल ना मिले।
आर्यन खान को आज भी बेल नहीं मिली है एनडीपीएस कोर्ट की तरफ से, और एक तरफ ये भी खबरें आ रही हैं कि कल जाएगी जो पूरी की पूरी टीम है या फिर जो पीआर टीम है वो कल जा रही है Bombay High court. क्या समझती हैं मैडम इससे आप?
देखिए, मुझे लगता है आर्यन खान को जो बेल नहीं मिली है तो वो उन्होंने कुछ गलत करा है ना, और ऐसा गलत किया है जो वाकई एंटी नेशनल मैं तो कहूंगी, क्योंकि इलीगल एक्टिविटी थी वो। ड्रग्स का सेवन करना कोई आम बात नहीं है, और उसका पहली बात तो सेवन करना, दूसरी बात ये कि प्रोक्योर अगर आप कर रहे हो तो आप एक ऐसे डीलर के साथ आप कांटेक्ट में हो, बातचीत करते हो, कॉन्वर्जेशंस करते हो, मिलते रहते हो, जो बहुत ही बड़ी इलीगल, आपसे भी ज़्यादा बड़ी इलीगल एक्टिविटी कर रहा है। तो कहीं ना कहीं हमें इस चीज़ को समझना पड़ेगा कि जो गलती आर्यन खान ने करी है वो बहुत बड़ी गलती करी है, और हमें इस बात को इतना बड़ा मुद्दा नहीं बनाना चाहिए कि उन्हें बेल नहीं मिली। मुझे नहीं लगता कि वो अभी बेल के हकदार भी हैं, क्योंकि सिर्फ आर्यन खान नहीं, आर्यन खान तो एक बड़ा नाम है तो फेमस हो गया, न जाने कितने ऐसे लोग हैं जो ड्रग्स का सेवन करते हो सलाखों के पीछे और आज भी बेल नहीं मिल रही। तो अगर हम एक डेमोक्रेटिक नेशन की बात करते हैं, वन नेशन वन कानून की बात करते हैं, वन रूल की बात करते हैं, तो मुझे नहीं लगता कि हमें इस चीज़ से बहुत ज़्यादा घबराना चाहिए या सोचना चाहिए यार आर्यन खान को बेल नहीं मिली। बिल्कुल आप इक्विवेलेंट एक आम आदमी के। जब एक आम आदमी ड्रग्स का सेवन करता है और उसे बेल नहीं मिल रही तो आपको क्यों मिल जाएगी? आपको क्यों ऐसा लगता है कि आप प्रिविलेज्ड हैं तो आपको बेल मिल जाएगी, भले ही आप कुछ भी इलीगल एक्टिविटी करते रहें। ये तो वही वाली बात हो गई कि कल को आप लोग आतंकवादी संगठनों से भी मुलाकात कर लेंगे, बातचीत कर लेंगे, उनके साथ बैठकर चाय कॉफी पी लेंगे और एक बॉम्ब प्लांट कर देंगे और कहेंगे हम तो प्रिविलेज हैं, हमें तो मिल जानी चाहिए थी।
हमारे सामने जीता जा, जागता एग्जाम्पल एग्जाम्पल है संजय दत्त का। हमने देखा था कि किस प्रकार उनके खिलाफ कार्रवाई और कड़ी से कड़ी कार्रवाई हुई और वो सलाखों के पीछे इतने सालों तक रहकर आए थे। वो वजह थी क्योंकि उन्होंने कुछ एंटी नेशनल किया था। आज आर्यन खान ने गलत किया है और उनको सबक सिखाने के लिए मुझे लगता है न्यायपालिका जो कर रही है वो सही कर रही है। और हमसे ज्यादा समझ, मीडिया से ज्यादा समझ, किसी भी पॉलिटिशियन से ज्यादा समझ, किसी भी सरकार फॉर that matter से ज्यादा समझ एक न्यायपालिका, एक जज के पास होती है। और अगर जज ने एक तेईस साल के लड़के को आज भी बेल नहीं दी तो कहीं ना कहीं मुझे ये लगता है कि कुछ कड़ियां शायद उसमें ऐसी हैं जो अब तक मीडिया के पास नहीं आई हैं और ड्रग्स का जो सेवन हुआ शायद वो ज्यादा हुआ और शायद कुछ ज्यादा चीजें उनके पास बरामद हुई।
आज जो बेल नहीं मिली है इसको लेकर ये भी चीज़ें निकलकर सामने आ रही हैं कि NCB ने इससे पहले ही चैट दे दी थी जो कि ड्रग से लिंकिड थी और जो इंटरनेशनल चीज़ें निकलकर सामने आ रही थी, लिंक सामने आ रहे थे। एक यही बड़ी वजह है कि आज आर्यन खान को बेल नहीं मिली है।
बिल्कुल, और यही कहीं ना कहीं दिखाता है कि जो आर्यन खान ने एक आध बार बोला भी कि मुझे पता नहीं था, शुरू में उन्होंने बोला कि मुझे तो पता ही नहीं था कि वहाँ पर ड्रग्स है और मैं तो चीफ गेस्ट के तौर पर गया था। ये जो चैट्स है ना, ये कहीं ना कहीं आपको लिंक दिखा देता है कि ये सिर्फ ओवरनाइट डेवलपमेंट नहीं हुई थी। ऐसा नहीं था कि आप पहली बार पार्टी में गए और आपको पता नहीं था, आप तो तेईस साल के बच्चे थे और आपको ड्रग्स के बारे में मालूम नहीं था और आपको किसी ने ड्रग्स दे दिया, आपने पी लिया और उसी समय आपकी बदकिस्मती रही कि कोई व्यक्ति आया और आपको पकड़ लिया। ऐसा नहीं था। ये एक सीरीज ऑफ इवेंट्स था जिसमें आपने रेगुलरली उस पेडलर से जो व्यक्ति आपको देता है ड्रग्स, उससे आप कॉन्वर्जेशन करते रहे, व्हाट्सएप चैट्स करते रहे, कॉल करते रहे। वो आपको पहले से जानता था, आप उसे पहले से जानते थे। जिस प्रकार रिया चक्रवर्ती का भी केस सामने आया था कि ये एक पैटर्न था, ये ओवरनाइट डेवलप नहीं हुई थी चीज़, आज कल में आप लोग नहीं सीखे थे, ये बहुत पहले से। और मुझे लगता है कि Bollywood इंडस्ट्री जिस कदर अब बदनाम हो चुकी है और जिस कदर यहाँ पर आर्टिस्ट और एक्टर्स दिख रहे हैं ड्रग्स का सेवन करते हुए, मुझे नहीं लगता कि यहाँ के बच्चों के लिए भी ये बहुत बड़ी बात रह गई है। एक तेईस साल का लड़का अगर ड्रग कर रहा है तो मुझे लगता है कि अगर अट्ठारह उन्नीस साल की भी वहाँ पर कोई एक्टर एक्ट्रेसेस है तो मुझे बड़ा दुख होगा कि वहाँ पे उन बच्चों के पास भी शायद ये सब चीज़ें मिल जाएं, क्योंकि अब Bollywood ने इसको कहीं ना कहीं बहुत ही नॉर्मल दर्शा दिया है। और इसका बहुत बड़ा एग्जाम्पल है नेटफ्लिक्स, अमेजॉन जैसे ओटीटी चैनल्स पर जो सीरीज आती हैं। बड़े दुख के साथ मुझे ब-, बड़ा बुरा लगता है जब मैं देखती हूँ कि बहुत ही आम तरीके से आप उन्हें ड्रग्स करते हुए दिखाते हैं। मुझे याद है वो एक छोटी सी, अ, सीरीज आई थी पाँच छः एपिसोड्स की, ब-, बॉम्बे बेगम्स। बॉम्बे बेगम्स अगर आपने देखी हो तो एक लड़की, छोटी सी बच्ची, तेरह चौदह साल की बच्ची को ड्रग्स करते हुए आपने दिखाया है। आपने दिखाया है वो लिकर का सेवन कर रही है, वो स्नॉटिंग कर रही है, वो जो पाउडर, मुझे नहीं मालूम उसे क्या कहते हैं, वो उसको इनहेल कर रही है और ऐसे ड्रग्स का सेवन कर रही है। तो अगर आप तेरह चौदह तेरह चौदह साल की बच्ची के दिमाग में, जहन में ये बात डाल रहे हैं और वो कहीं ना कहीं उस चीज़ को एक्ट कर रही है, तो उसको लाइफ में इनकॉर्पोरेट करना बहुत डिफिकल्ट उस लड़की के लिए नहीं होगा। इसी प्रकार आर्यन खान मुझे लगता है अपने परिवार में ये सब चीज़ें देखता होगा और यही वजह रही कि उनको ये चीज़ें बड़ी नॉर्मल लगी। और आज वही लोग जिनको लगता है कि ये नॉर्मल चीज़ है, इस बात पर सवाल उठा रहे हैं कि आर्यन खान को बेल नहीं मिली।
एक तरफ आर्यन खान को बेल नहीं मिली, एक तरफ शाहरुख खान के लिए ये बड़ी खबर, बड़ी दुखद की खबर है कि उनके बेटे को बेल नहीं लिखी मिली। दूसरी तरफ महाराष्ट्र की पूरी सरकार जो है वो परेशान हो चुकी है। NCB के नेता एक के बाद एक बयानबाजी दे रहे हैं कि बेल इसीलिए नहीं मिली, ये सारी चीज़ें हैं, एक आम आदमी आपको इतने दिनों तक जेल रखा जाता है। तो आखिरकार जो महाराष्ट्र में सत्ताधारी पार्टी है उसे, उसे इतना ज़्यादा प्यार क्यों है Bollywood के लोगों से?
देखिए, बड़ी विडंबना है कि एक सरकार जिसको अपनी जिम्मेदारी से कभी भागना नहीं चाहिए, एक ऐसा मैसेज यूथ में, जनरेशन में देना चाहिए जिससे आपकी आने वाली पार्टी और आपकी राज्य की आने वाली पीढ़ियां चीजें अच्छी अच्छी सीखें। आप उससे एकदम अलहदा, एकदम परे हो चुके हैं। आज अगर आप सोच रहे हैं तो सिर्फ ये कि Bollywood को किस प्रकार बचाया जाए, आपको ये सोचना चाहिए कि Bollywood को किस प्रकार सुरक्षित महसूस कराया जाए उनके गलत काम खत्म करवा कर। आप उल्टा कर रहे हैं और आप कह रहे हैं, आप ये बात कह रहे हैं कि आर्यन खान को बेल नहीं मिली। अरे वो उसने ड्रग्स का सेवन करा था, वहां तो आपके, आपके राज्य में तो अगर कोई व्यक्ति आपका भांडा फोड़ देता है तो आप सुबह छह बजे एक पत्रकार को उठा लेते हैं और जेल में डाल देते हैं। आपका भांडा अगर कोई फोड़ देता है, आपसे अगर सवाल कोई कर लेता है तो आप उस महिला एक्टर के जगह ऑफ-, ऑफिस पे बुलडोजर चला देते हैं। आप तो उस पार्टी और उस सरकार से आते तो आपको इस प्रकार के सवाल शोभा नहीं देते। क्लियर हो गया है कि जो भी उद्धव सरकार को पैसा पहुंचा रहा है या फिर अच्छी-अच्छी बातें कर रहा है उस सरकार की और स्पॉन्सर कर रहा है, उसको फ्री में एंडोर्स कर रहा है, मुझे लगता है कि आप उन लोगों को कहीं ना कहीं सपोर्ट करना चाहते हैं। आर्यन खान ने गलत करा, कोई और व्यक्ति भी, बच्चा भी गलत करेगा और अगर ड्रग्स का सेवन करेगा तो वो सलाखों के पीछे होगा, चाहे वो शाहरुख खान का बेटा हो, चाहे वो किसी राहगीर के चलते का बेटा हो।
अभी आपने अर्नब, अर्नब और कंगना का जिक्र किया, जिस तरीके से सरकार ने उनके ऊपर क्रूरता दिखाई और बार-बार पे जेल में डालने की या फिर जिस तरीके की चीज़ें की गई, आज यही सरकार महाराष्ट्र की बार-बार पे लोकतंत्र की दुहाई दे रही है आर्यन खान की गिरफ्तारी को लेकर। तो यहाँ पर एक सवाल ये है कि किस तरीके से समित ठक्कर ने जब उद्धव ठाकरे के बेटे को लेकर ट्वीट कर दिया था तो समित ठक्कर को तो जेल में डाल दिया था, क्या ये लोकतंत्र उस टाइम पे महाराष्ट्र में नहीं था या सिर्फ अभी आया है आर्यन के टाइम पर?
देखिए, आप सिर्फ लोकतंत्र के कंगन पहन लेंगे और उसको बजाते रहेंगे तो इसका मतलब ये नहीं है कि जनता के कानों में लोकतंत्र की आवाज जाती रहेगी। जनता की आंखों को लोकतंत्र दिखना चाहिए, उनके कानों में वाकई लोकतंत्र की बातें और एग्जाम्पल्स अगर आप स्थापित कर पाएं तो मैं कहूंगी कि ये लोकतंत्र है। लोकतंत्र तो आपका उसी दिन खत्म हो गया था उद्धव साहब, जिस दिन आपने जनता के मतदान को ठुकराया था, पैरों तले रौंद दिया था, क्योंकि जनता ने bhartiya janta party को चुना था, देवेंद्र फडणवीस जी को चुना था। उस दिन ही आपने लोकतंत्र को खत्म कर कर, उनको ठुकरा कर, उनके मतदान को ठुकरा कर आपने Congress और NCP जैसी पार्टी के साथ सरकार बना ली थी, सिर्फ और सिर्फ मुख्यमंत्री का पद हासिल करने के लिए। तो लोकतंत्र की जब आप बातें करते हैं ना, तो वो सिर्फ बातें रह जाती हैं, उसमें आप कुछ अच्छा नहीं कर रहे हैं, उसमें आप दिखा नहीं पा रहे कि वाकई आप लोकता-, लोकतंत्र में भरोसा भी करते हैं। और बहुत सिंपल सी बात है, जब सुशांत सिंह राजपूत का ये केस जब इन्वेस्टिगेट शुरू में होने लगा था और महाराष्ट्र की पुलिस कर रही थी, तो किस प्रकार परमबीर के आज चिट्ठे खुल रहे हैं कि हम सबको मालूम है। किस प्रकार आपने उसके पोस्टमार्टम हो-, होते वक्त वहां पर आसपास लोग घूम रहे थे, जो प्रोटोकॉल नहीं है, वहां पर पुलिस के अलावा कोई होना नहीं चाहिए, पर उसके सारे भाई बंधु, मेड्स, दोस्त, गर्लफ्रेंड सब, रिया सब घूम रहे हैं और वहां पर पता नहीं क्या टैम्परिंग और हैम्परिंग चल रही है, किसी को कुछ नहीं पता। जब आप इस प्रोटोकॉल को नहीं समझ पाए और आपकी पुलिस इस प्रोटोकॉल को नहीं समझ पाई, तो मुझे नहीं लगता कि आपको लोकतंत्र की बातें करनी चाहिए। आप हास्य का विषय बन जाते हैं और कुछ नहीं।
महाराष्ट्र में अगर उद्धव ठाकरे को छोड़कर पूरी सरकार की बात की जाए तो Sharad pawar से लेकर छोटे से बड़े नेता हर कोई आर्यन खान को लेकर बात कर रहा है, ट्वीट कर रहा है, अपनी जिस तरीके से खींच है वो दिखा रहा है। आखिरकार इतना क्या संबंध है Bollywood के बीच में और, अ, राजनीतिक पार्टी के बीच में कि एक के बाद एक नेता का जो प्यार है वो आर्यन खान को लेकर झलक रहा है?
देखिए, सरकार जो किसी भी राज्य की सरकार जो होती है, या तो वो जनता के मतदान से चलती है या फिर वो खूब पैसे से चलती है। यहाँ पर क्या हो रहा है, जनता के मतदान को तो जैसे कि मैंने बताया कि आपने पहले ही रौंद दिया था, क्योंकि जनता ने तो bhartiya janta party देवेंद्र फडणवीस जी को चुना था। अब बचा क्या, महाराष्ट्र में सबसे अधिक पैसा किस कैटेगरी के पास है, किस डिपार्टमेंट के पास है, तो वो है Bollywood. उस इंडस्ट्री के पास सबसे ज्यादा पैसा है। जो इंडस्ट्री सबसे ज्यादा पैसा सरकार को चलाने में दे रही हो, तो आप मुझे बताइए, एज अ जर्नलिस्ट आप मुझे बताइए कि आपको ऐसा क्यों लगता है कि उस पैसे को उद्धव साहब, NCP के सारे नेता, Congress के सारे नेता, Sharad pawar वही NCP के नेता, ठोकर मारकर कैसे पार्टी के अपने अपने बारे में सोच, अपने बारे में ना सोचकर और सिर्फ और सिर्फ किसी और के बारे में सोचेंगे? नहीं, यहां पर सिर्फ क्लियर फंडा है कि आपने पेमेंट दी, बक्सों में भरकर पैसा आया, गद्दों में वो पैसे बिछाए गए, छुपाए गए, इस्तेमाल सरकार को चलाने के लिए करे गए और जिन्होंने बेचा है उनके तलवे चाटे गए। आज तलवे चाट रहे हो, यही वजह है कि एक व्यक्ति, एक आरोपी जिसने ड्रग्स का सेवन करा, आप उसको सपोर्ट करने पर आपने एड़ी चोटी का दम लगा दिया है। आज आप गलत हो, आपकी सरकार गलत है, आपकी जो गठबंधन वाली पार्टियां हैं वो गलत हैं, आपको बदलने की जरूरत है।
Bollywood में जितनी भी गंदगी है उसे सामने ला के रख रहे हैं समीर वानखेड़े। NCB की टीम लगातार काम कर रही है और आज भी समीर वानखेड़े की तरफ से कहा गया कि सत्य की जीत हुई है, जो आर्यन खान को बेल नहीं मिली। दूसरी तरफ पूरी की पूरी महाराष्ट्र की सरकार की तरफ से बार बार पे कहा जाता है कि ये जो NCB है, ईडी है या फिर सीबीआई है, ये सारी की सारी एजेंसियां केंद्र सरकार के कहने पर काम कर रही हैं, इशारे पर काम कर रही हैं और चुटकी भर ड्रग्स के लिए तुम आर्यन खान को गिरफ्तार कर रहे हो, ये बोली भाषा है उद्धव ठाकरे की।
बिल्कुल सही बात है। मुझे ये बात सुनने में ना बड़ी बड़ी हंसी भी आ रही है और बड़ा मजा भी आ रहा है। चुटकी भर, ये डायलॉग बहुत अच्छा था कि चुटकी भर ड्रग्स के सेवन के लिए आप इतना बतंगड़ बना रहे हो। कल को आप चुटकी भर जहर ही काफी होता है, चुटकी भर जहर किसी को मिलाकर खिला देंगे, कहेंगे चुटकी भर जहर के लिए आप इतना बड़ा बतंगड़ बना रहे हैं, किसी की मौत ही तो हुई है। 140 करोड़ लोगों में से अगर एक व्यक्ति मर गया तो क्या हुआ?
मर्डरर इतना बड़ा थोड़ी ना था, इतना बड़ा होता तो 140 करोड़ में से 140 लोगों को तो मारता। किस तरह की बातें आप कर रहे हैं? और मुझे लगता है कि अब आर्यन खान का केस कहीं ना कहीं न्यायपालिका के लिए भी और जितने भी युवा लोग हैं उनके लिए भी एक एग्जाम्पल की तरह पेश आएगा। वो इसलिए क्योंकि आर्यन खान को अगर बेल मिल जाती है तो जितने यूथ हैं उसमें ये मैसेज जाएगा that this is very easy, आप ड्रग्स का सेवन करिए। देखिए, क्योंकि इसमें कोई दो राय नहीं है कि ड्रग्स जिसको खरीदने हैं ना, वो अगर राज्य सरकारी सरकारों की कमी है तो वो मिल जाते हैं और वो जाकर सेवन कर लेते हैं। तो अगर आप ड्रग्स का सेवन कर रहे हो और आपको आर्यन खान को इतनी जल्दी बेल मिल गई, तो मुझे लगता है सभी में ये मैसेज जाएगा यूथ में कि इसमें तो ईजी है, कोई बात नहीं, थोड़ा सा सेवन ही तो करा था, हम पेडलर थोड़ी ना है, तो हम सेवन कर सकते हैं और हमें कुछ नहीं होगा, दो दिन में बेल मिल जाएगी। आज बहुत ज़रूरी है कि आर्यन खान को बेल ना मिले, उसको सब, और अच्छी बात है, नहीं वो तो मिली नहीं ऑब्वियसली, कि आगे, आगे भी उसको बेल ना मिले और आने वाली पीढ़ी में और जो आगे यूथ देख रही है, जो नज़रें टिकाकर बैठी है मीडिया में, उसको कहीं ना कहीं ये मैसेज मिल जाए कि this is not easy, क्योंकि वो हमारे आ, जितने भी आसपास की यूथ है उनके लिए बहुत अच्छा मैसेज जाएगा। This has to put कि ये डिफ़िकल्ट है, ये इजी नहीं है। तो न्यायपालिका ने जो करा है वो सच किया है, सच सही करा है, और ये जो कहा गया है कि सत्य की जीत हुई है, ये बिल्कुल मुझे लगता है सही हुआ है।